नमस्कार मित्रों, बंधुओं, स्वागत है हमारी एक नई वीडियो पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने घर बैठे मोबाइल फ़ोन से पता कर सकते हैं कि आप आयुष्मान कार्ड बनाने या बनवाने के योग्य हैं या नहीं। साथ ही में आप उस लिस्ट को भी चेक कर सकते हैं कि आपके घर परिवार में कितने लोग आयुष्मान कार्ड बनवाने या बनाने योग्य हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में कोई भी गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। सर्च बार में लिखना है N H A dot G O V dot in, उसके बाद एंटर करना है। एंटर करने के बाद नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की जो पहली वेबसाइट है वो यहाँ पे आ जाएगी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके आप डैशबोर्ड पर आ जाएंगे। इसका इंटरफेस कुछ इस तरह का आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे इसका इंटरफेस मैंने डेस्कटॉप साइड में कर रखा है। डेस्कटॉप साइड में करने के लिए ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। यहाँ पे डेस्कटॉप साइड का बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है, उसे टिक कर लेना है। उसके बाद आप इस वेब, वेब पेज को देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ऊपर मेन्यू का एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे पीएमजेवाई के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप ऑफिशियली वेबसाइट प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की आ जाएंगे। यहाँ पे आपको मिलेगा एम आई एलिजिबल, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे एक नया पेज खुलेगा। यहाँ पे पहले कुछ और तरह का एक पेज खुलता था जिसमें आपको मोबाइल नंबर डालकर ओटीपी प्राप्त करके उसमें लॉगिन करना होता था और आपके ग्राम पंचायत में वो लिस्ट आपको देखनी होती थी। पर यहाँ पे कुछ चेंजेस हुई हैं जिसमें आप अब आप अपने घर या परिवार के ही सिर्फ आयुष्मान कार्ड में नाम देख सकते हैं। यहाँ पे एक लॉगिन एज का एक ऑप्शन है जिसमें आपको बेनिफिशरी और ऑपरेटर के दो ऑप्शन मिलते हैं। बेनिफिशरी यहाँ पे जो लाभार्थी है वो खुद से ही यहाँ पे देख सकता है। ऑपरेटर आईडी, ऑपरेटर आईडी से यहाँ पे जब बेनिफिशरी से भी नहीं मिलता है तो वो ऑपरेटर आईडी से देख सकता है। और अगर एक लाभार्थी है तो उसके साथ उसके फैमिली मेंबर को भी जोड़ सकता है। यहाँ पे बात करते हैं बेनिफिशरी खुद से कैसे चेक कर सकता है कि उसके परिवार में कितने मेंबर्स हैं, किन किन का आयुष्मान कार्ड बन चुका है, किस किस का बाकी है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे इस पेज पर अपना पहले मोबाइल नंबर टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
ये टिक हो जाएगा, आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ जो कैप्चा कोड है उसको फिल करना है और लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ इस तरह का आपको प्रीव्यू नज़र आ रहा होगा। सबसे पहले अपना जो स्टेट है, अपना जो राज्य है उसको सिलेक्ट करना है और नेक्स्ट ऑप्शन स्कीम का है, तो यहाँ पे इजीली बात है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत है, तो यहाँ पे उसको सिलेक्ट करना। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन आएगा, आप अपना जो जिला है उसको सिलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन सर्च बाई के ऑप्शन पे आएगा। आपके पास अगर फैमिली आईडी है तो आप फैमिली आईडी के नंबर डालकर उसको सर्च कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पर एक वीडियो डाल रखी है कि आप अपनी जो फैमिली आईडी है उसको किस तरह से पता कर सकते हैं ग्राम पंचायत लिस्ट में। आप मेरे चैनल पर जाएंगे तो आप एक प्लेलिस्ट मिलेगी जिसमें आपको आयुष्मान फैमिली आईडी को किस तरह से सर्च करते हैं उसका ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे अब मैं आधार नंबर द्वारा यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आधार नंबर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे आपको अपना जो आधार नंबर है उसको डालना है और यहाँ पे आपको सर्च के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस दिखाई दे रहा होगा, जिसमें आपको सबसे पहले आपको फैमिली आईडी मिलेगी और यहाँ पे सेकंड में आपका जो पिता का नाम है वो यहाँ पे आपको दिखेगा। उसके बाद आपके जो रिलेशन है वो आपको यहाँ पे दिखेगा और यहाँ पे जो फैमिली मेंबर्स हैं यहाँ पे सभी के नाम यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे फर्स्ट में। उसके बाद यहाँ पे कौन-कौन यहाँ पे केवाईसी कर चुका है वो यहाँ पे वेरीफाइड आएगा। उसके बाद आ, किस किस का अभी बाकी है वो यूनिडेंटिफाइड में आएगा, जिनकी केवाईसी नहीं हुई है, और जिसका बन चुका है वो यहाँ पे अप्रूव्ड में देख सकता है और वो डाउनलोड भी कर सकता है। उसके बाद यहाँ पे कुछ केसेस में आयुष्मान कार्ड यहाँ पे नहीं बनाए जा सकते हैं, वो ऑपरेटर आईडी से बनेंगे, लेकिन कुछ केसेस में यहाँ से आप बेनिफिशरी आईडी से ही बना सकते हैं। अगर आपके आधार कार्ड के साथ आपका मोबाइल नंबर लगा है तो आप घर बैठे ही अपना आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं। यहाँ पे आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए एक्शन के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पे ई के वाई सी के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे कि मैं जो कुछ मेंबर्स हैं यहाँ पे एलिजिबल नहीं है कि आप बेनिफिशरी आईडी से बना सकते हैं, यहाँ पे ऑपरेटर आईडी से बनाना पड़ेगा। तो ये आप ऑपरेटर आईडी यानी अपने जो नियर सरकारी अस्पताल है, जो चिकित्सालय है, उसमें जाकर आप अपना आयुष्मान कार्ड बनवा सकते हैं। यहाँ पे बात करते हैं कि जो मेंबर्स हैं वो यहाँ पे सेवेंथ हैं और जो कि बिल्कुल राइट है, हमारे सेवन मेंबर्स हैं फैमिली में और सभी का नाम यहाँ पे ऐड है। यहाँ पे कुछ केसेस में किसी का नाम ऐड नहीं हुआ है तो वो भी अपनी ऑपरेटर आईडी से अपने चिकित्सालय में जाकर जो आयुष्मान बनवाना चाहते हैं, जिन मेंबर्स का नाम नहीं है इस लिस्ट में, वो बनवा सकते हैं। सो दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।